हेलो गाइस, की हाल चाल, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम ते सत श्री अकाल। सो मैं हूं जी आपका अपना होस्ट और दोस्त अमृतपाल, एक डेयरी फार्मर। सो गाइस, आज मैं आपसे पहले तो माफ़ी मांगूंगा कि मैंने जो आज की वीडियो का शेड्यूल टाइम था उससे लेट हूँ, सो उसके लिए माफ़ी मांग रहा हूँ आपसे। सो गाइस, आज हम वीडियो शुरू कर रहे हैं, किस रिलेटेड है ये हम फिर वही जो अपनी बछिया के बारे में जो मैंने आपको कहा था कि एक से लेके तीन सौ पैंसठ दिन की मैं वीडियो बनाऊंगा, उसी के शेड्यूल के हिसाब से मैं जो वीडियो आज बना रहा हूँ। सो ये देखिए अपनी बछिया की कितनी ग्रोथ कर ली। अब ये तकरीबन तकरीबन मेरे पास 10 से 12 दिन के करीब हो गई है ये। सो अब इसका जो दूध है ये इसका अब 2 किलो से बढ़ाकर 2.5 किलो कर दिया गया है, क्योंकि जितनी बच्चे की ग्रोथ होगी हमने उसी के हिसाब से ही उसका जो है दूध बढ़ा बढ़ाते जाना है। सो गाइज़, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक फिर रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और साथ ही साथ सब्सक्राइब कीजिए। सो ये देखो, जैसे हम माँ के थनों से इसको दूध पिलाते हैं, जो बच्चा पीते समय लार फेंकता है मुंह से, ये सेम ही चीज़ होती है जब हम इसको जो है बोतल से जब दूध पिलाते हैं तब सेम ही जैसे कि माँ के थनों से दूध पीता है बच्चा, उसके मुंह से लार निकलती है, वैसे ही ऐसे बोतल से पीने में भी उसकी लार निकलती है। सो ये थोड़ा सा हम कह सकते हैं dairyfarm में आसानी और सुविधा का काम हो जाता है। ऐसे है, अभी इसको माँ के पास ले जाया जाता है, पर उसको माँ के थनों से दूध नहीं पिलाया, माँ को सिर्फ पसमाने के लिए ही, ताकि वो दूध देने की प्रक्रिया शुरू कर सके। सो उसी लिए इसको खोला जाता है। और शाम को ऐसे है कि जब इसको खिला पिला कर हम 2 से 2.5 घंटे हो जाते हैं, तब इसको शाम को हम खुला छोड़ देते हैं, जिससे कि इसके जो कसरत वगैरह और इसकी एक्सरसाइज वगैरह हो जाती है। और ये ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि हम बछिया को दिन में एक बार कम से कम आधा घंटा से 1 घंटा उसको खुला छोड़े, जैसे उसका दिल करे वो वैसे करे। सो इसकी जो डीवर्मिंग की वीडियो मैंने आपको डाल दी है और आने वाली जो भी वीडियोस इसके रिलेटेड होंगी मैं आपको ज़रूर अपडेट करता रहूँगा। So guys, once again thank you for watching my video, please subscribe my channel. अब ये देखिए, इसको अब फुल मस्ती करेगी ये दूध पीने के बाद। सॉरी, मैं वीडियो मस्ती वाली वीडियो नहीं डाल पा रहा हूँ, कुछ घर में ज़रूरी काम चल रहा है, इसीलिए मैं थोड़ा सा बिज़ी चल रहा हूँ। सो ये देखिए, थोड़ी बहुत मस्ती ऐसे करती है ये, मेरे को कोशिश करती है कि चाट ले, खा ले, और फुल मस्ती में।